नमस्कार मैं सुरिष कुमार और आप देख रहे हैं पल पल ओनलाइन दवाईयों की विरोध में कालावाली केमिस्टर एसोशेशन का पूर्ण रूप से बन वहीं उन्होंने स्टियम को ग्यापन सोफा आपको बताता कि भारत सरकार द्वारा ओनलाइन दवाईया भेजने की अनुमती देने के विरोध में कालावाली केमिस्टर एसोशेशन के प्रधान वेद परकास गरक के नेतरितों में आज एसडियम की गैर मौझूदगी में उनके सुप्रिडेंट को ग्यापन सोफा गया क्योंकि भारत सरकार द्वारा ओनलाइन दवाईया भेजने की अनुमती देने के विरोध में पिछले करीब एक सब्ताय से देश भर में केमिस्ट काले भीले लगा करके इसका विरोध कर रहे हैं इसी कड़ी के तहट आज कालावाली मेडिकल एसेशेशन के पदादिकारियों द्वारा मंडी के सभी मेडिकल स्टोरों के बाहर पे 28 तरीक को बंद के पॉस्टर लगाए गए वहीं उन्होंने सभी को अपनी अपनी दुकाने बंद करने के निर्देश भी थिये मेडिकल एसेशेशन के परधान बेद परकाश गरग ने बताया कि हम इस ओनलाइन दवाईयां बेचने की नीटी का कठोर निंदा करते हैं क्योंकि सरकार के इस फैंसले से लाकों लोगों की रोजी-रोजी पर संकट आ गया है इसके साथ साथ जो भी प्रतिबंदित दवाईयां है वह ओनलाइन प्रनाली से लोगों के पास आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी जो किसी भी भी परकार से देश वह समाज के लिए हित में नहीं है ताकि सरकार अपने इस हैसल को वापस ले आप देख रहे हैं कालावाली से विमल गुपता की ये खास रिपोर्ट